हेलो अर्वान वेल्कम बैक टू वारल बंदा तो गैज मेरे पास काफी दूनों से काफी ज्यादा रिक्वेस्ट टारीं थी है कि मुझे कुछ ऐसा तरीका बता हो कि हम विदाउट PC को यूज करें हमारे फून का बूट लोडर अनलॉक कर सकें और साथ में कोई कस्टम रिकवरी बी इंस्टाल कर सकें तो यार काफी सारे लोग होते हैं जो PC यूज नहीं कर पाता है या फिर जिनकी पास होता नहीं है तो उन लोग के लिए बूट लोडर अनलॉक करना और कस्टम रिकवरी इंस्टाल करना एक बड़ी प्रॉप्लम हो जा जो लेफ्ट वाला फोन है वो है रियल में 3 प्रो और जो राइट वाला है वह हमारा असुस जैन फोन मेक्वरी इंस्टाल करना बता दूगा बाकि अप अनलॉक भी कर सकते हो गए सेम कमांड देकर मतलब मैं आपको कमांड बताऊंगा थोड़ी दिर में तो किस हमारे जो ल सब्सक्राइब वगी कि हमारे फोन को रूट होना ज़रूरी है तो नहीं है अपकुसमें सब्सक्राइब करने करने के ना चाहिए ऐसा सब्सक्राइब यहाँ पर देख सकते कि कि usb debugging हमने एंग कर रखी है इसको आपको अन कर लेना जो आपका unlock वाले फोन इसको आपको करना है उसको डिवेवफर आप्शन करना है वह कैसे करने आपको developer option में जाने के बाद ADB USB debugging जो है उसको on कर देना है इतना कर लेंग के बाद आपको जो commander phone है याईनि कि left वाला जो phone है उस पर आपको एप्लिकेशन डाउनलोड कर लेना है प्लेस्टोर से इस अपका नाम है bug eager इसको मैं ऐसा ही प्रनाउंस करता हूं आपको जैसे करना हो कर सकते हो इसकी स्पैलेंगे का इस बी यू जी जे एई जी ए आर तो आपको यह प्लेस्टोर पर आसानी से मिल जाएगी और इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो आप डाउनलोड कर सकते हैं इस आपको बस इंस्टॉल करके रख लेना है आपक इसकी क्वालिटी की हो और जितनी छूटी हो उतना बहत्री ना क्योंकि जितनी बड़ी केबल होगी उतना ही पावर कंजम्शिन जादा होगा और हमारे फोन शायद उतना हेंडल ना कर पाए वैसे तो आप यूज कर सकते हो मैं चैक हो है हमारी जो फोन की जो इसे आये आप पर सब्सक्राइब कर देना है और आपके अपने आप अपने अपने अपनो जैसे अब आप अपने आप नहीं पड़ती है तो यहां पर दिख सकते हैं कि बगई कर आपको कोई भी रूट एक्सस नहीं दी रखा है मैंने सिर्फ माने यह पर फोन कनेक्ट किया है तो आप जैसे में कनेक्ट करूंगो अपने आप जो बगई गर आप है वह दूसरे फोन में उपन हो जाती है तो यह देखिए किस इसका मतलब है हमारा ADB ब्रिच कनेक्शन जो हो चुका है और दोनों फोन आपस में कनेक्ट हो गये गिस अब आप बगई को देखोगे तो यहां आपको देखने के लिए मिल जाता Android वरिजन किस आप स्क्रीन कैप्चर भी कर सकते हो यहां पर आप जैसे क्लिक करोगे आपके जो दूसरा फोन है उसकी स्क्रीन यहां पर आ जाएगी तो यह मतलब लाइव नहीं चल रहा है सिर्फ एक बास स्क्रीन शॉट ले लेता है और यहां पर प्रकश जो है आपके फोन में जो दूसरा आपकेज है आप सकते यहां पर आपको आपको एकन पर ऐकने लिए आप सब्सक्रीन. आइकन पर जहां पर fastboot लिखा होगा तो यहां पर आप fastboot commands जो है carry कर सक्ते हो तो कि जह हम क्या करेंगे हमारे commander phone के थरू हमारे commandit phone का जो recovery है वो change खरेंगे ठीक है तो उसके लिए यार मैं पहले recovery मैं आपको दिखा देता हूं कि हमारी जो commandit phone है उसमें कौन सी रिकावरी इंस्टाल्ड है तो उसके लिए मैं रिबूट टू रिकावरी करूंगा गाई और आपको दिखा देता हूं कि कौन सी रिकावरी अभी यहां पर अविलेबल है यह वाले फोन है तो चलिए रिबूट रिकावरी करते हैं ओके गई तो आसूस का लोग आ गया और ट यह अपना इस सकते हैं आपको क्या करना है आपको लिए आपको आपको बटन देख रहोगा यहां से आप डाल सकते हैं तुर हम कि में सब्सक्राइब जैसे कि पीसी में करते है तो यहां पर हम लिखते हैं फ़र्वोड टिएस am.d. इस देखे थरू वो लिस्ट हो जानी चाहिए अगर हमारे सब कनेक्शन सकस्फुल होगा तो यहां पर एक सेरियल नंबर के साथ फास्ट बूट लिखा हो आ गया यानि कि हमारे जो कनेक्शन सकस्फुल है हम कमांड जाहां पर डाल सकते हैं फास्ट बूट फ्लैशिंग आनलग आप जैसे ही डालोग आपका बूट लुडर उनलोग हो जाएगा पर यहां पर फेल हो रहा है क्योंकि पहले से अनलोग dependent है अगर आपका अनलोग नहीं होगा तो यह सकस्फुल हो जाएगा और आपका फोन फोरРЕट हो जाएगा तो guys यह command यूज़ करके आप जो है bootloader unlock कर सकते हो किसी भी phone का पर उसके पहले कुछ phones मैसा होता है कि आपको permission लेनी होती है कि अब हम आप recovery flash करेंगे तो fastboot flash recovery और space दो गया पहले ठीक है फिर यहां पर attach button आपको दिख रहा हुगा इस attach button पर आपको click करना है और फिर कई आपने जो recovery download करके रखी होगी आपके दूसरे phone के लिए dot img format में वह आपको select करना है तो किसमाने है आपर आसूस की recovery download कर रखी है तो अब ही हमारा TWRP थी अब हम यहां पर pitch black flash करेंगे ठीक है तो यहां पर आपको select कर लेना है select करते ही आपकी जो location है file की जो recovery की location है वह अपने आप यहां पर paste हो जाएगी तो यहां पर आप देख सकते हैं हमने लिखा था fast boot flash recovery उसके बाद space दी थी उसके बाद यहां पर अपने एक location आगी अटेश करने के बाद सिर्फ आपको start button पर click कर देना ठीक है तो यहां पर हमने क्लिक किया और कि यहां पर हमारी यह देख सकते है flashing complete हो गई है ठीक है flash successful हो गया यहां पर यानि हमरी recovery जो install हो चुकी होगी तो हम चैक करते हैं इसके लिए हमें क्या करना होगा कि हमारे phone को को disconnect करना होगा और फिर यहां पर हमें बटन करने होंगे जिसके तुरू हम recovery में बूट करते हैं तो गाइस में ऐसा होता है कि power plus volume down से recovery में जाते हैं तो चलिए हम recovery में जाते हैं power plus volume down को hold करते थोड़ी देर और फिर यहां पर recovery open होगी ओके गईस तो अब recovery आने वाली recovery flash कर सकते हो बूट लूट कर सकते हो तो यह काफी अच्छी बात है जिन लोगों के पास PC नहीं होता वह एक अब लोग पर प्रॉबबलम आ रहे थी कमांड फेलोरी है वह शिर्फ एक application के यूज करके जिसका नाम है या फिर आप जो भी उसको बोलते हो बग जागर बग जी मुगड़ बग जो बी हो तब तक मैं आपको इस application की कुछ एडिशनल इंफरमेशन बता देता हूं तो पहले आप देख सकते हैं कि यह fast boot का mode आपको मिल जाता है backup आप यहां से कर सकते हो आपके phone का और यह जो command shell है यहां से आप अपनी commands डाल सकते हो fast boot की या फिर ADB की तो ADB में यहां पर support है आपको अगर bootloader में दिखा देता हूं फिर आपको बताऊंगा कि आप कैसे कनेक्ट कर सकते हो यह सब तो सिर्फ आपको देखिए यह यूएसबी केबल कनेक्ट करने आपके फोन से और अपने आप जो है आपका डेटा यहां पर आपके पहले वाले कमांडर फोन पर शो होने लग जाएक तो यह द मिलने रही है यहां पर बहुत सारी कमांड रवलेबल गई तो अपने साब से जो कमांड आपको रन करने आपकर सकते हो प्रिंक्लूड कमांड है तो ठीक है यह देखिए यहां से हम स्टेटर बाग को डॉपडाउन भी कर सकते हैं और एक और बार करते तो शायद कंप्लीट ध्याइummy तो नहीं हो रहा है complete dropdown तो नहीं हो रहा है कम्प्लीट डोप्डौण तो नहीं हो रहा है अब हम एक काम करते है कि हम इसको वापस से ओपर भ dłक करते हैं तो हैं तो एकिया तो काफी सारी प्रिंटॉड इंजंड कमांड में जो कि आप यूस कर सकते हो यह फिर आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और कमेंट्स में आप जो भी प्रॉब्लम आरे हैं आप कमेंट्स में पूछ सकते हो लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन मिल देंगे डाउनलोड वगर अगर के और इस प्लीज इंस्टाग्राम पर भी हमारे कुछ 75 फॉल्वर्स होगे तो प्लीज गई सब्सक्राइब करो थैंक्यू